Like, subscribe and press the bell icon for more new notifications. Hello friends, welcome back to my channel study art hub. So आज मैं स्टार्ट करूंगी 2004 का क्वेश्चन पेपर डिस्क्रिप्शन के साथ सॉल्व कराऊंगी। प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक चयन परीक्षा टीजी टीजीटी। अगर आप पीजीटी के क्वेश्चन पेपर देखना चाहते हैं तो आप हमारे प्लेलिस्ट से जाके विजिट कीजिए, आपको जितने भी ईयर के क्वेश्चन पेपर पीजीटी से रिलेटेड सारे डिस्क्रिप्शन के बाद सॉल्व मिल जाएंगे। सो क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टीजीटी के लिंक्स मिलेंगे और पीजीटी प्लेलिस्ट से जाके विजिट करके देखिएगा। तैयब मेहता की फेमस पेंटिंग है काली। तैयब मेहता ने इन शहरों में काम किया। कौन से शहर में काम किए थे? तो दिल्ली और मुंबई। उड़ीसा का सूर्य मंदिर स्थित है, सन टेम्पल जिसे इंग्लिश में कहते हैं, वो कहाँ पर है? कोणार्क, कोणार्क का सन टेम्पल। दिलवाड़ा मंदिर है किसका? दिलवाड़ा मंदिर बनाया गया है मकराना मार्बल संगमरमर मूर्तिकला कही जाती है और विमल शाही मूर्ति यहाँ पर विमल शाही राजा थे, उनके टाइम में बना है। और किस काल का है? तो ये चालुक्य काल का है, ये भी ध्यान रखिएगा, चालुक्य डायनेस्टी का है। और दिलवाड़ा के जैन मंदिर से क्या मिली है? तो यहाँ से मदर एंड चाइल्ड की मूर्ति मिली है, मदर एंड चाइल्ड की। सांची के स्तूप हैं। सांची के स्तूप का शेप था अर्धचंद्राकार, इस तरह से सांची का स्तूप बनाया जाता था, शेप इस तरह होता था। और यहाँ पर तोरण द्वार के वो लगे होते थे बरेड़ी वगैरह। तो देखिए डिस्क्राइब कर देते हैं ब्रीफ में क्या है। सबसे पहले वेदिका होता था, वेदिका, अंडभाग, हर्मिका, यष्टि, छत्रावली और प्रदक्षिणा पथ, ये क्रम है स्तूप बनाने का। सांची का स्तूप है कहाँ? तो मध्य प्रदेश एमपी में है। एमपी के किस जिला में है? रायसेन जिला में है। और इसका निर्माण करवाए थे सर रायलेट ने। दिल्ली का लाल किला किसके द्वारा बनाया गया? उनके पुत्र बताएं कौन थे, किसके पुत्र थे वो? जहांगीर के पुत्र थे, उनका नाम था शाहजहां। शाहजहां। क्वेश्चन है, माइकल एंजेलो किसके समय में पैदा हुए थे?
मतलब वो क्वेश्चन करेक्ट तो यहाँ है नहीं, शायद मिस प्रिंटिंग हो गया होगा। हाँ, माइकल एंजेलो किसके समय में हुए थे? पुनर्जागरण काल। हाई रेनेसां art मूवमेंट के आर्टिस्ट रहे हैं। हाई रेनेसां art मूवमेंट चला था इटली में, उसके फेमस आर्टिस्ट हैं Leonardo da Vinci, Michelangelo and Raphael. Ramkumar प्रसिद्ध हैं अपने लैंडस्केप में ज़्यादा इन्होंने काम किया है, प्रकृति चित्रण के लिए बनारस के दृश्य बनाए हैं। क्वेश्चन है कुतुब मीनार कहाँ स्थित है, किसके द्वारा बनवाया गया और कहाँ स्थित है, ये भी इम्पोर्टेंट है। बनवाया गया कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा। और ये कौन सा मॉन्यूमेंटल है? तो गुलाम वंश चला था, गुलाम वंश के फाउंडर रहे हैं कुतुबुद्दीन ऐबक, उन्होंने ही कुतुब मीनार बनवाया था, शुरुआत कराए थे। दिल्ली में है कुतुब मीनार और कंप्लीट करवाए थे इनके दामाद इल्तुतमिश, इल्तुतमिश ने कंप्लीट करवाया है। और तीसरे और चौथे नंबर की जो बिल्डिंग्स है यहाँ पर, वहाँ पे जो संगमरमर का यूज़ करवाए हैं, लगवाए हैं संगमरमर, वो कौन लगाए थे? तो ये वो लगवाए हैं फिरोज शाह तुगलक। मोहनजोदड़ो और हड़प्पा में पाई गई शीलें किस माध्यम में बनाई गई? सील्स की बात हो रही है, मतलब मोहरों की, टेराकोटा में। और अगर ऑप्शन में वैसे तो देखिए स्टेट स्टेटाइट, ठीक, सेलखड़ी जिसे बोलते हैं, सेलखड़ी में बनाई गई हैं। और ऑप्शन में अगर सेलखड़ी नहीं होगा तो करेक्ट होगा टेराकोटा। एलोरा में कुल कितनी गुफाएं हैं? एलोरा में टोटल है चौंतीस गुफाएं। एक नंबर से लेकर के बारह नंबर तक बौद्ध धर्म से संबंधित है, तेरह से लेकर के उनतीस तक है ब्राह्मण धर्म से संबंधित, तीस से लेकर के चौंतीस तक है जैन धर्म से संबंधित। और एलोरा किसके टाइम में निर्माण हुआ है? तो राष्ट्रकूट काल में। एलोरा में कौन सा मंदिर एलोरा की जान है? कैलाशनाथ टेम्पल। निर्माण कब हुआ था? तो आठवीं शताब्दी में। द्रविड़ शैली का सर्वश्रेष्ठ मंदिर कहा जाता, मतलब द्रविड़ शैली का इसका टाइम है, द्रविड़ शैली। और किसको समर्पित है? शिव को समर्पित है। किससे इंस्पायर्ड रहा है ये? तो पार्थेनन मंदिर, पार्थेनन मंदिर ग्रीक में है, ठीक है, उससे इंस्पायर्ड रहा है एलोरा का मंदिर।
अजंता एलोरा के गुफाओं को सबसे पहले किसने देखा? सबसे पहले देखे थे होनशान। होनशान है कौन? तो ये चाइनीज, चीनी यात्री हैं, ध्यान रखिएगा, चीनी यात्री होनशान ने देखा। कंदरिया महादेव मंदिर कहाँ पर स्थित है? कंदरिया महादेव मंदिर है खजुराहो में। गोल गुंबद कहाँ स्थित है? गोल गुंबद है बीजापुर में। बीजापुर में किसका वंश चला था? तो आदिल शाही वंश चला था, आदिल शाही वंश, ठीक। और ये गोल गुंबद है क्या? तो ये आदिल शाह का मकबरा है। और किसने डिजाइन किया है? याकूब ने, याकूब ने डिजाइन किया है। जंतर मंतर किसने बनवाया था? जंतर मंतर बनवाया था सवाई, राजा सवाई सिंह। हुमायूं का मकबरा किसने बनवाया? हुमायूं का मकबरा बना था अकबर के टाइम में, इनकी मदर मतलब हुमायूं की पत्नी हमीदा बानो बेगम के द्वारा बनवाया गया था। और आर्टिस्ट कौन थे, डिज़ाइनर कौन थे जो हुमायूं का मकबरा बनाए थे? उनका नाम था मीर मिर्ज़ा ग्यास, मीर मिर्ज़ा ग्यास। और जेआरएफ के एग्जाम्स में रहता है ना मिराक मिर्ज़ा ग्यास, दोनों ये सेम इन्हीं का नाम है। और किससे निर्मित है? तो ये मकबरा जो बनाया गया है पत्थर में बनाया गया है, लाल बलुआ पत्थर, लेकिन इसमें जो ऊपर नक्काशी की गई है वो डबल डोम संगमरमर से, डबल डोम बनाया गया है, किससे? संगमरमर से। तो ये ध्यान रखिएगा, डबल डोम के लिए बहुत फेमस है हुमायूं का मकबरा। विक्ट्री टावर कहाँ पर स्थित है? विक्ट्री टावर है चित्तौड़गढ़ में। किसके टाइम में निर्माण हुआ है? तो राणा कुंभा, राणा कुंभा के समय। राजा रवि वर्मा के चित्र का विषय क्या था? क्या सब्जेक्ट मैटर थे इनके? माइथोलॉजिकल सेंस, पौराणिक। और इन ये राजा रवि वर्मा 1848 ईस्वी में पैदा हुए थे केरला किलिमनूर में। और इन्होंने फर्स्ट टाइम किसका खोज किया इंडिया में? ऑयल कलर का। ऑयल कलर का पहली बार यूज़ किए हैं राजा रवि वर्मा। और यूरोप में पहली बार खोज किया गया है ऑयल कलर का फिफ्टीन सेंचुरी में जैन वैन आइक के थ्रू, जो नीदरलैंड के रहने वाले थे।
ग्रुप एटीन नाइनटीन एटीन नाइनटीन का गठन हुआ था, कहाँ हुआ था? बड़ौदा में। और ग्रुप 1819 ये नाम किसके नाम से पड़ा है? तो ये जे पांड्या, ज्योति पांड्या का मकान नंबर था। स्थापना हुआ था 1963 में और फाउंडर रहे हैं जे स्वामीनाथन। निम्नलिखित में से ग्रुप 1819 ग्रुप के कौन हैं? ग्रुप 1819 ग्रुप के हैं हिम्मत शाह। हिम्मत शाह का जन्म 1933 ईस्वी में हुआ था गुजरात में। और ये अपने मूर्तियों वगैरह में बॉटल, टूटी हुई बॉटल और जली हुई जाली, इस तरह के मूर्तियों को डिपिक्ट करते थे। इनकी फेमस मूर्ति है होमेज टू नॉन बहुत फेमस है इनकी शीर्ष शीर्ष मूर्ति फेमस है। और नेक्स्ट है homage to Rajasthan. Group 1819 का कौन सा कलाकार, चित्रकार, कवि एवं इतिहासकार रहा है? कौन थे? G M Sheikh, Ghulam Mohammad Sheikh. Group 1819 का प्रसिद्ध मास्टर प्रिंट मेकर कौन है? मास्टर प्रिंट मेकर थे ज्योति भट्ट। ज्योति भट्ट का बहुत फेमस है सिर, सिर श्रृंखला जिसे हेड बोलते हैं, हेड। वह प्रसिद्ध मूर्तिकार कौन था जो अपनी जली जली जलाई जली लकड़ी की मूर्तियों के लिए जाने जाते थे? जली हुई लकड़ी के लिए फेमस है, लकड़ी से मूर्ति बनाने के लिए जयराम पटेल, सॉरी जयराम पटेल टाइपिंग है, जयराम पटेल राइट होंगे, जयराम पटेल। सबसे प्रसिद्ध पॉप कलाकार कौन थे? पॉप art पहले चला कहाँ, इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो 1950 ईस्वी में इंग्लैंड में और फ्लोरिश्ड होकर 1960 ईस्वी में ये पहुंच गया था अमेरिका में। और इसके फेमस आर्टिस्ट हैं Andy Warhol. Andy Warhol famous क्यों है? तो ये सिल्क स्क्रीन के लिए, सिल्क स्क्रीन। और कैसा काम होता था पॉप art में? तो कैंपा बेल्स, एडवर्टाइजमेंट, इन सबसे रिलेटेड काम किया गया है। सर्वाधिक प्रसिद्ध चित्र शांति, जिसे पीस कहते हैं, किसके द्वारा बनाया गया? Pablo Picasso. Pablo Picasso घनवादी कलाकार हैं, क्यूबिज्म क्यूबिज्म art मूवमेंट के फाउंडर कहे जाते हैं।
ऑप कलाकार का नाम बताइए। ऑप आर्टिस्ट है विक्टर वसारेली। इनकी फेमस पेंटिंग है जेब्रा। अपने पिंक पीरियड के लिए कौन से आर्टिस्ट प्रसिद्ध हैं? Artist Pablo Picasso. Painting है पोटैटो ईटर्स प्रसिद्ध चित्र किसके द्वारा बनाया गया? पोटैटो ईटर्स पेंटिंग बनाए थे वैन गॉग। वैन गॉग की अदर फेमस पेंटिंग है the starry night, sunflower. Joy of life, जीवन का आनंद नामक पेंटिंग कौन बनाए थे? फैविज्म आर्टिस्ट है हेनरी मैटिस। किसने लियोन्चेनो ऑन द ग्रास नामक पेंटिंग बनाई? Leoncino on the grass famous painting है एडवर्ड मैनेट की, जिसे बोलते हैं माने। अजंता के चित्र किसके जीवन पर आधारित हैं? अजंता पेंटिंग बौद्ध धर्म पर आधारित है, बुद्धास पर। प्रसिद्ध दिलवाड़ा मंदिर कहाँ स्थित है? दिलवाड़ा मंदिर है माउंट आबू, राजस्थान में। डेविड की मूर्ति किस मूर्तिकार ने बनाई? डेविड मूर्ति बनाए थे माइकल एंजिलो 1500 से 1504 तक में ये टाइम है। बिंदु चित्रण पद्धति का आरंभ किस कलाकार के द्वारा किया गया? बिंदु पेंटिंग जिसे बोलते हैं pointillism art movement Edward Degas के द्वारा स्टार्ट हुआ था 1884 में पेरिस फ्रांस में। यहाँ पे पेंटिंग्स बनाई कैसे जाती थी तो डॉट डॉट्स में, डॉट डॉट्स में सपोज कीजिए ऐसे हमने कोई जग ड्रॉ कर लिया तो हम लाइन से ड्रॉ कर रहे हैं, वो लोग क्या करते थे डॉट्स के थ्रू ही पेंटिंग को कंप्लीट कर देते हैं इस स्ट्रिपलिंग स्टाइल्स में। कौन प्रसिद्ध फैविज्म कलाकार था? फैविज्म आर्ट मूवमेंट चला था फ्रांस में और उसके फेमस आर्टिस्ट है हेनरी मटाइस। केजी सुब्रमण्यम की प्रसिद्ध पेंटिंग कौन सी है? उनकी फेमस पेंटिंग है सेंट ड्यूज में विवाह। अमृता शेरगिल की माँ थी। अमृता शेरगिल की माँ हंगरियन थी और इनके पिता थे पंजाबी। अमृता शेरगिल के कार्य को किसने प्रोत्साहित किया? उनके कार्य को प्रोत्साहित किए थे जैमिनी रॉय और वो इंस्पायर्ड थी पाउल गॉगेन से। दोनों इंपॉर्टेंट है।
राम किंकर का सबसे प्रसिद्ध कार्य कौन सा था? इनका सबसे फेमस पेंटिंग है सांथाल फैमिली, इन्होंने बनाया है 1938 में और साइज है 427 सेंटीमीटर। सैलोज मुखर्जी हैं एक, सैलोज मुखर्जी एक रंगवादी कलाकार हैं और भारत की फेविज्म आर्टिस्ट भी कही जाती हैं। फेविज्म आर्टिस्ट कही जाती हैं, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं, हिंदी में फाववाद। फाववाद कलाकार कौन है? तो सैलोज मुखर्जी। अवनींद्रनाथ टैगोर जाने जाते हैं इसके लिए। अवनींद्रनाथ टैगोर फेमस है जल रंग वॉश टेक्निक के लिए और इनको बंगाल स्कूल का फाउंडर कहा जाता है। यायती सीरीज, यायती पेंटिंग की एक श्रृंखला है जो बनाई गई है। यायती सीरीज बनाए थे ए रामाचंद्रम। ए रामाचंद्रम जामिया मिलिया इस्लामिया के प्रोफेसर भी रह चुके हैं। और सेकंड, हाँ, इनकी वाइफ का क्या नाम था? चमेली। बीसी सान्याल थे इनके समकालीन। किसके समकालीन थे? अमृता शेरगिल। अजंता में कितनी गुफाएं हैं? अजंता में तीस गुफाएं हैं। अजंता की गुफाएं कब प्रकाश में आई थी? 1819 में, जॉन स्मिथ के थ्रू। अजंता गुफाएं किस धर्म से संबंधित हैं? अजंता की गुफाएं बौद्ध धर्म से संबंधित हैं। अजंता की भित्ति चित्रकारी में सतह को तैयार करने के किस टेक्निक को अपनाया गया? देखते हैं कौन सी टेक्निक है। चावल की भूसी और गोंद सहित गोबर का, गाय का गोबर। अजंता गुफाएं स्थित हैं यहाँ पर कहाँ? तो महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में। राजस्थानी चित्रकला किस अवधि में विकसित हुई? टाइम ड्यूरेशन है सिक्सटीन टू सेवनटीन। राजस्थानी पेंटिंगों के पसंदीदा विषय हैं राधा कृष्ण।
पहाड़ी पेंटिंग किस समय विकसित हुई? विलंब 18 और प्रारंभिक 19 शताब्दी में। मुगल सम्राट जहांगीर के समय का प्रसिद्ध पेंटर, जहांगीर के समय के प्रसिद्ध पेंटर रहे हैं उस्ताद मंसूर, जो पक्षियों के चित्र थे। और प्रिय कौन था? प्रिय कलाकार जहांगीर के समय में मनोहर थे। दोनों आर्टिस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रिय जो है वो मनोहर है और प्रसिद्ध है मंसूर। मोहनजोदड़ो अवधि की प्रसिद्ध नृत्य करती लड़की डांसिंग गर्ल मूर्ति किसमें बनाई गई है? कांसे के लॉस्ट वैक्स टेक्निक में। कहाँ पर है? तो यह है राष्ट्रीय संग्रहालय न्यू दिल्ली में। इसका साइज है ten point five into five into two point five और ये भारत मतलब वर्ल्ड की फर्स्ट ऐसी पेंट मूर्ति है जो लॉस्ट वैक्स टेक्निक में पहली बार बनाई गई है। राजपूत शैली के चित्रों को इन नामों से भी जाना जाता है। कौन सा नाम है? राजस्थानी और हिंदू शैली। प्रगतिवादी कलाकार समूह का घोषणा पत्र किसने तैयार किया? पैक ग्रुप की बात हो रही है। PAC group progressive artist group start हुआ था 1947-8 के अराउंड में और उस घोषणा पत्र फाउंडर जिसे कहते हैं वो थे एफ एन सूजा। किसने पेंट किया था लैंप और मकड़ी के बीच? फेमस पेंटिंग है, प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप के मेंबर रहे हैं M F Husain. M F Husain ने अपनी प्रारंभिक शिक्षा इंदौर में कंप्लीट की थी। उनके गुरु थे Devi Lalikar. Through the eyes of a painter या आर्टिस्ट फिल्म मूवी किसने बनाई थी? आर्टिस्ट एम एफ हुसैन की मूवी है through the eyes of a painter. प्रागैतिहासिक समूह का कौन सा कलाकार ईसा मसीह पर बनाए चित्रों के लिए प्रसिद्ध है? ईसा मसीह से रिलेटेड कैरेक्टरिस्टिक को कौन डिपिक्ट करता था? पैक ग्रुप के फाउंडर हैं एफ एन सूजा। प्रगतिवादी पैक ग्रुप के बारे में बात हो रही है, कौन चित्रकार पेरिस में बस गया था? कौन से आर्टिस्ट है जो जाकर पेरिस में रहने लगे थे? सैयद हैदर रजा। और एफ एन सूजा अमेरिका में शिफ्ट हो गए थे।
बिंदुवादी प्रगति समूह किस कला, किस चित्रकार द्वारा चित्रित किया गया? बिंदु पेंटिंग कौन से आर्टिस्ट चित्रित किए थे? S H रजा। और अपनी पेंटिंग्स में बिंदी का यूज़ कौन करते हैं? बिंदी का यूज़ करती हैं भारती खेर। भारती खेर अपनी पेंटिंग में बिंदी का यूज़ करते हैं। और भारत के बिंदुवादी कलाकार हैं एन एस बेंद्रे और यूरोप के बिंदुवादी कलाकार हैं स्यूराट, जॉर्ज स्यूरेट या सुरा। एम एफ हुसैन ने हाल ही में सौ करोड़ का सौदा किया, किससे? स्वरूप श्रीवास्तव। तैयब मेहता कलाकार किस अंग्रेज चित्रकार से प्रभावित रहे हैं? तैयब मेहता प्रभावित थे फ्रांसिस बेकन से। अजंता में राजकीय शोभा यात्रा चित्र किस संख्या की गुफा में है? राजकीय शोभा यात्रा देखिए दस नंबर में बनाई गई है, जिसे बोलते हैं जुलूस का पेंटिंग, वो गुफा नंबर दस में अजंता के बनाए गए, ऑप्शन में नहीं है तो फिर मैं टेन बता दी और तो मुझे कोई करेक्ट नहीं लग रहा है ऑप्शन। अजंता गुफाओं में एक हजार बुद्ध किस गुफा में चित्रित किया गया है? एक हजार बुद्ध चित्रित किया गया है गुफा नंबर दो में। वह पहला पेंटर कौन था जिसने तैल चित्रांकन प्रारंभ किया? जैन वैन आइक। और भारत में पहली बार ऑयल कलर का इन्वेंशन किसने किया? राजा रवि वर्मा ने। रैम्ब्रा को जाना जाता है, रैम्ब्रा फेमस थे नाटकीय छाया प्रकाश के लिए और रैम्ब्रा बरूक आर्टिस्ट हैं। बरूक art मूवमेंट इटली में चला था, जिसका टाइम है सोलह सौ से लेकर सत्रह सौ पचहत्तर तक। और यहाँ पे पेंटिंग्स कैसी बनाई गई है तो लाइट एंड शेड में। रैम्ब्रा की एक फेमस पेंटिंग है द नाइट वॉच, उसमें बेसिकली डिपिक्ट किया गया है बैकग्राउंड्स वगैरह में डार्क कलर्स और मेन ऑब्जेक्ट्स पे फोकस किया गया है। और बरूक art में मूर्तियाँ कैसी बनाई जाती थी, यहाँ पर एक आर्टिस्ट, स्कल्प्टर आर्टिस्ट है बर्निनी। बर्निनी ने अपने मूर्तियों को इस तरह बनाया है, संगमरमर की मूर्तियाँ मानो ऐसी दिखाई देती हैं कि वो मोम जैसी एकदम सॉफ्ट सा टेक्सचर दिया है इन्होंने।
जल रंग वॉश पेंटिंग को जल में कितने बार डुबोया जाता है? आवश्यकता अनुसार। देखिए जो ये है जल रंग वॉश टेक्निक, इसका खोज किसने किया था यूरोप में? उनका नाम था पाउल सैंडबाय। पाउल सैंडबाय इंग्लैंड के रहने वाले थे। पहली बार वाटर कलर का यूज़ इन्होंने ही किया है। भारत में वॉश टेक्निक के लिए फेमस है बंगाल स्कूल अवनींद्रनाथ टैगोर। नई दिल्ली में स्थित जंतर मंतर किसके द्वारा बनवाया गया था? राजा सवाई सिंह। सेम क्वेश्चंस आए हुए हैं, बस वहाँ पे राजस्थान का पूछा था और यहाँ पर न्यू दिल्ली का। राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा में लेबर एट वर्क मूर्ति किसकी है? लेबर एट वर्क बनाए थे डीपी रॉय चौधरी, जिसे बोलते हैं triumph of labour. N S Bendre किस कला स्कूल से संबंधित हैं? बेंद्रे तो वैसे देखिए बड़ौदा ग्रुप के रहने, मतलब बेसिकली बड़ौदा ग्रुप से बिलोंग करते हैं और इन्होंने अपनी एजुकेशन कंप्लीट की है जेजे स्कूल ऑफ आर्ट्स। प्रगतिवादी समूह के कलाकार गायतोंडे जाने जाते थे। गायतोंडे पैक ग्रुप के फेमस पेंटर रहे हैं और गायतोंडे अपनी पेंटिंग्स में सिग्नेचर नहीं करके नंबर डालते थे, लाइक वन टू थ्री इस तरह के बस नंबर्स डालते थे अपनी पेंटिंग्स में। ग्वर्निका पेंटिंग किसके द्वारा चित्रित किया गया? ग्वर्निका पेंटिंग चित्रित किया गया था पैब्लो पिकासो के द्वारा 1937 में। स्पेनिश वर्ल्ड वॉर को डिपिक्ट किया गया है। प्रसिद्ध आधुनिक पेंटर जैक्सन पोलॉक कहाँ के थे? जैक्सन पोलॉक थे अमेरिका से। ड्रिप art के लिए फेमस है और 1902 ईस्वी में, सॉरी 1912 ईस्वी में पैदा हुए थे अमेरिका में और इनकी डेथ हो गई थी कार दुर्घटना से। खजुराहो में कितनी संख्या में मूर्तियां हैं, सॉरी मंदिरें हैं? कितनी संख्या में मंदिर है खजुराहो में? तीस। भारतीय चित्रकला का इतिहास कितने वर्षों का है? भारतीय चित्रकला का इतिहास पाँच वर्षों का है। सिस्टाइन चैपल पर जो चित्र किसके द्वारा बनाया गया है? चित्र जो बना है sculptor artist Michelangelo, high Renaissance artist है। एम एफ हुसैन प्रसिद्ध हैं अपने घोड़ों के चित्रों के लिए।
मेल्टिंग वॉच किसकी पेंटिंग है? मेल्टिंग वॉच बनाए थे सैल्वाडोर डाली 1931 में, oil on canvas. M F Husain Madhya Pradesh के किस शहर के हैं? एम एफ हुसैन मध्य प्रदेश के इंदौर शहर में रहे थे और उस टाइम में इनके गुरु इंदौर में गुरु देवी लालकर से इन्होंने कला की शिक्षा ली। बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। देवी लालकर से कला की शिक्षा लिए थे। इनसे एजुकेशन लेने के बाद कहाँ इनरोल्ड हुए? Sir J J school of arts में। पैब्लो पिकासो की मृत्यु किस शताब्दी में हुई थी? 1881 में बॉर्न हुए थे स्पेन में और 1973 में इनका डेथ हुआ है। तो देखिए 1973, तो अब क्या हो जाएगा? 20वीं शताब्दी। तो राइट आंसर 20। सब सबसे अधिक सुंदर बादलों की पेंटिंग किसने बनाई? English romantic artist John Constable. John Constable की फेमस पेंटिंग है द धाम मिल। द धाम मिल बहुत इनकी फेमस है और the High Van, the High Van most important landscape है द हाईवेन। पियोनियर और ब्राइट कलर्स यूज़ किया है इन्होंने डार्क टोन में। मोनालिसा पेंटिंग किस रंग में विभिन्न टोन में बनाई गई है? लियोनार्डो दा विंची बनाए हैं मोनालिसा पेंटिंग रेड कलर के टोन में। लूव्र म्यूजियम पेरिस में एग्जिबिट है। 1501 से लेकर 1504 तक में कंप्लीट कर दिया था लियोनार्डो दा विंची ने इस पेंटिंग को। और पॉपुलर वुड का यूज़ किया गया है सरफेस पर। सरफेस कौन सा था? तो वो पॉपुलर वुड था। पिकासो किसके समय में पैदा हुआ था? क्यूबिज्म। प्रगतिवादी समूह के कलाकारों की पहली प्रदर्शनी कहाँ हुई थी? मुंबई में। प्रसिद्ध वॉश पेंटिंग शैली कहाँ से विकसित हुई? बंगाल स्कूल। वॉश टेक्निक के फाउंडर है अवनींद्रनाथ टैगोर। एलिफेंटा गुफाएं किससे घिरी हुई है? समुद्र से।
फेमस पेंटिंग है वाटर लिली, किसके द्वारा बनाई गई है water lily painting? Impressionism artist, impressionism founder रहे हैं क्लाउड मोनेट, इनके द्वारा बनाई गई है। किस कलाकार ने ताहिटी पेंटिंग बनाए, ताहिटी देव से रिलेटेड बनाए थे? Post impressionism artist Paul Gauguin. कौन प्रसिद्ध महिला प्रभाववादी कलाकार हैं? मैरी कसाट। अभिव्यंजनावादी कलाकार का नाम बताएं। अभिव्यंजनावादी आर्टिस्ट हैं एडवर्ड मुंक, जिनकी फेमस पेंटिंग है द क्राई। द क्राई इसे हिंदी में बोलते हैं चीख, भय, चिंताओं की पेंटिंग्स बनाते थे। आयरन पिलर कहाँ स्थित है? न्यू दिल्ली में, कुतुब परिसर के प्रांगण में ही आयरन पिलर बनाया गया है और ये एक ऐसा आयरन पिलर है जो आज तक जंग नहीं लगा है। जैमिनी रॉय की पेंटिंग किस माध्यम में बनी है? टेम्परा टेक्निक में बनाते थे। अजंता एलोरा की गुफाएं कितने वर्ष में बनकर तैयार हुई थी? टोटल 11 ईयर, ग्यारह सौ साल में, ग्यारह सौ साल में बनकर तैयार हुई हैं। शांति निकेतन में किस विषय की पढ़ाई नहीं होती है? अप्लाइड art, व्यावसायिक कला। किस मिनिएचर पेंटिंग में बॉर्डर का प्रयोग किया गया है? मुगल मिनिएचर में। सौर मंदिर कहाँ स्थित है? महाबलीपुरम में। पल्लव काल का है सौर मंदिर। bfa art एजुकेशन की शिक्षा किस विश्वविद्यालय में दी जाती है? जामिया मिलिया इस्लामिया दिल्ली में। मीनाक्षी मंदिर कहाँ पर स्थित है? मदुराई में। इनमें से कौन बंगाल शैली का कलाकार नहीं है? ईश्वरी प्रसाद। ईश्वरी प्रसाद थे कंपनी स्कूल के कलाकार। कंपनी स्कूल का टाइम ड्यूरेशन है 1943। पीसी मानक ने खोज की थी। कंपनी शैली को पटना शैली के भी नाम से जाना जाता है।
एम एफ हुसैन ने कौन सी फिल्म बनाई? मीनाक्षी। देवगढ़ का विष्णु मंदिर कब बना था? इसकी शुरुआत कब हुई थी बनने की? जिसे देवगढ़ का दशावतार टेम्पल भी कहते हैं, पांचवी शताब्दी में, गुप्त काल की है ये, गुप्त काल का है देवगढ़ का दस-, दशावतार मन-, टेम्पल मंदिर। और सबसे सर्वप्रथम यहाँ पे क्या मिला तो सबसे पहली बार यूज हुआ था शिखर का, तो फर्स्ट शिखर युक्त मंदिर है देवगढ़ का दशावतार मंदिर। और बनाया किसमें गया था? पत्थर में, स्टोन में। इनमें से कौन मूर्तिकार हैं? देवी प्रसाद रॉय चौधरी। इनकी फेमस मूर्ति है ट्रियम्फ ऑफ लेबर, शहीद स्मारक, मार्टिन्स मेमोरियल। इनका जन्म हुआ था 1899 ईस्वी में और ये अवनींद्रनाथ टैगोर के स्टूडेंट हैं। सांची स्तूप कहाँ पर स्थित है? विदिशा, एमपी, मध्य प्रदेश में। और सांची की खोज किसने की थी? रायसेन ने। और सांची है कहाँ? रायलेट जिला, रायसेन ने खोज की। ये विदिशा, मध्य प्रदेश। असित कुमार हल्दर किस कला एवं शिल्प महाविद्यालय के प्राचार्य बने थे? लखनऊ कला विद्यालय के। लखनऊ कला विद्यालय की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ ग्यारह, ग्यारह ईस्वी में, ठीक है। और यहाँ पे ये प्राचार्य बने थे 1925 में और कब तक रहे हैं तो 1945 तक रहे हैं। असित कुमार हल्दर अवनींद्रनाथ टैगोर को, टैगोर के स्टूडेंट थे और इन्होंने बंगाल का प्रचार प्रसार कहाँ किया तो लखनऊ में। राजस्थानी चित्रकला के चित्र हैं लघु चित्र। वॉश पेंटिंग का प्रारंभ किस कला महाविद्यालय से हुआ? वॉश पेंटिंग की स्टार्टिंग किए थे अवनींद्रनाथ टैगोर शांति निकेतन से। राजा रवि वर्मा जाने जाते हैं तैल रंगों के जन्मदाता भी कहे जाते हैं और तैल रंगों के लिए। भारत के किस कलाकार को पिकासो के बराबर माना जाता है? पिकासो के बराबर माना जाता है एम एफ हुसैन को।
मदर गॉडेस की मूर्ति किस माध्यम में बनाई गई थी? टेराकोटा में। सबसे हार्ड पेंसिल कौन सी है? सबसे हार्ड पेंसिल है एच। देखिए एच और बी टू टाइप्स के पेंसिल होते हैं, ठीक। एच जो है उसका हार्ड नेम है और बी ब्लैक। एच टाइप की पेंसिल कौन यूज़ करता है? तो कारपेंटर। बी टाइप की पेंसिल यूज़ करते हैं आर्टिस्ट स्केचिंग में। और जो नाइन बी है वो सबसे सॉफ्ट है और सबसे गाढ़ी चलती है, और जैसे जैसे नंबर कम हो जाते हैं लाइट शेड में चलती है और वो उसका जो शार्पनेस होता है वो हार्ड होता जाता है। और नाइन बी सॉफ्ट होती है और डार्क चलती है। किस किस रंग के मिलाने से ग्रे कलर्स बनते हैं? कौन कौन से रंग को मिलाने से? ब्लैक और वाइट कलर, काला सफ़ेद रंग मिलाएंगे तो ग्रे कलर। ग्रे कलर को और किस नाम से जाना जाता है? एक्रोमैटिक कलर्स, ठीक है। एक्रोमैटिक कलर्स के साथ साथ और किस नेम से जाना जाता है हिंदी में? तटस्थ रंग, दोनों याद रखिएगा। National gallery of modern art संग्रह है। नगमा कहाँ है? इसका में संग्रह है, क्या क्या संग्रह है? पेंटिंग भी है, ग्राफिक art भी है, स्कल्पचर भी है। सो राइट आंसर डी, उपयुक्त सभी। और नगमा है कहाँ? तो ये है न्यू दिल्ली में। National gallery of modern art को शॉर्ट नेम में नगमा कहते हैं और इसका टाइम ड्यूरेशन है 1954। और यहाँ के प्रथम अध्यक्ष रहे थे हरमन गोएट्ज। हरमन गोएट्ज के बाद जब ट्रांसफ़र होकर हरमन गोएट्ज ने किसे यहाँ अध्यक्ष बनाया? मुकुल चंद्र डे को। ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। हरमन गोएट्ज के बाद मुकुल चंद्र डे बने थे। अजंता में किस धर्म से जुड़े चित्र व मूर्ति नहीं है? शायद मिसप्रिंट हो गया होगा क्वेश्चन पेपर बनाने में, तो नहीं नहीं पूछना था, पूछा था कि कौन सा है, तो जैन धर्म से संबंधित है। सारनाथ पिलर जिसे अशोक स्तंभ कहते हैं कब बना था? तो ये मौर्य डायनेस्टी का है, मौर्य काल का, तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व। अशोक पिलर जो लौरिया नंदनगढ़ बिहार में स्थित है, उसकी ऊंचाई कितनी है? 9.7।
शुंग स्कूल ऑफ art कब बना? एक सौ चौरासी से एक सौ बहत्तर। शुंग वंश के संस्थापक संस्थापक कौन थे? पुष्पमय शुंग। अजंता में बोधिसत्व वॉल पेंटिंग किस गुफा में बनी है? गुफा नंबर एक में। Like, subscribe and press the bell icon for more notifications.